Hello friends, welcome to my YouTube channel DS Gyan Drishti. आज का जो हमारा वीडियो है वो आधारित है Daily Current Affairs और इस वीडियो में हम लोग जानेंगे 27 मार्च 2024 के 20 प्लस एमसीक्यू करेंट अफेयर्स और उसके आंसर। तो स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। आप वीडियो को अंत तक देखिए, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो पहला प्रश्न है कि हाल ही में किसे यूपीएससी के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? ऑप्शन है doctor Neeraj Mittal, option B Hansa Mishra, option C Deepak Kumar और ऑप्शन डी विक्रम देव दत्त। तो प्रश्न संख्या एक, हाल ही में किसे यूपीएससी के निदेशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हंसा मिश्रा को। यूपीएससी। प्रश्न संख्या दो है कि हाल ही में कौन यूटीआई के डिजिटल इनोवेशन बोर्ड के अध्यक्ष चुने गए हैं? ऑप्शन है doctor Neeraj Mittal, option B Veena Agarwal, option C Deepak Kumar और ऑप्शन डी विक्रम देवदत्त। तो प्रश्न संख्या दो का सही जवाब हो जाएगा option A doctor Neeraj Mittal को यूटीआई के डिजिटल इनोवेशन बोर्ड का अध्यक्ष चुना गया है। प्रश्न संख्या तीन है कि हाल ही में किसने आईआईटी गांधीनगर में five G use case lab awareness and pre commissioning readiness पर कार्यशाला का आयोजन किया है? ऑप्शन ए दिल्ली यूनिवर्सिटी ने, ऑप्शन बी जवाहरलाल नेहरू यूनिवर्सिटी ने, ऑप्शन सी बीएचयू ने, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी ने और option D N T I P R I T ने। तो प्रश्न संख्या जो तीन है इसका सही जवाब हो जाएगा option D N T I P R I T ने। प्रश्न संख्या चार है कि हाल ही में लुइस मोंटेनेग्रो को किस देश के प्रधानमंत्री के तौर पर नामित किया गया है? ऑप्शन है पुर्तगाल, option B Brazil, option C America और ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया। तो प्रश्न संख्या चार का सही जवाब हो जाएगा हाल ही में लुइस मोंटेनेग्रो को पुर्तगाल के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। प्रश्न संख्या पाँच है कि हाल ही में किसने दिव्यांग व्यक्तियों के लिए सक्षम ऐप लॉन्च किया है? ऑप्शन ए नीति आयोग ने, ऑप्शन बी वित्त आयोग ने, ऑप्शन सी चुनाव आयोग ने और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या जो पाँच है कि हाल ही में किसने दिव्यांग व्यक्तियों के लिए सक्षम ऐप लॉन्च किया है? तो इस प्रश्न का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी चुनाव आयोग ने। चुनाव आयोग के वर्तमान जो अध्यक्ष है या मुख्य निर्वाचन आयुक्त जो है वो है राजीव कुमार। प्रश्न संख्या छः है कि हाल ही में पर्पल डे ऑफ एपिलेप्सी कब मनाया गया? ऑप्शन ए अठारह मार्च को, ऑप्शन बी छब्बीस मार्च को, ऑप्शन सी तेईस मार्च को और ऑप्शन डी इक्कीस मार्च को।
तो प्रश्न संख्या जो छः है, हाल ही में पर्पल डे ऑफ एपिलेप्सी 26 मार्च 2024 को मनाया गया है। प्रश्न संख्या सात है कि हाल ही में ऑस्ट्रेलियाई ग्रांड प्री 2024 किसने जीता है? ऑप्शन ए शरद कमल ने, ऑप्शन बी कार्लोस सेनज ने, ऑप्शन सी पीवी सिंधु ने और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या जो सात है, हाल ही में ऑस्ट्रेलियाई ग्रांड प्रीमियर 2024 जो जीता है उनका नाम है कार्लोस सेनज। प्रश्न संख्या आठ है कि हाल ही में शियोमी ने अपना पहला इलेक्ट्रिक वाहन एस यू सेवन कहाँ लॉन्च किया है? ऑप्शन ए चीन में, ऑप्शन बी भारत में, ऑप्शन सी अमेरिका में और ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया में। तो प्रश्न संख्या आठ का जो सही जवाब हो जाएगा, हाल ही में शियोमी ने अपना पहला इलेक्ट्रिक वाहन एस यू सेवन चीन में लॉन्च किया है। प्रश्न संख्या नौ है कि हाल ही में किस हाई कोर्ट ने मदरसा शिक्षा अधिनियम को रद्द किया है? ऑप्शन से दिल्ली हाई कोर्ट ने, option B Patna high court ने, option C Allahabad high court ने और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या नौ, हाल ही में किस हाई कोर्ट ने मदरसा शिक्षा अधिनियम को रद्द किया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option C Allahabad high court ने। इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में पड़ता है और इलाहाबाद मतलब उत्तर प्रदेश के जो मुख्यमंत्री है योगी आदित्यनाथ है और यहाँ की जो राज्यपाल है आनंदीबेन पटेल है और यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी की वर्तमान में सरकार है। प्रश्न संख्या दस है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने शिक्षा रिफॉर्म ऑनलाइन शिक्षण मंच लॉन्च किया? Option C Uttar Pradesh, option B Gujarat, option C Telangana और ऑप्शन डी उड़ीसा। तो प्रश्न संख्या जो दस है इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी गुजरात राज्य सरकार ने शिक्षा रिफॉर्म ऑनलाइन शिक्षण मंच लॉन्च किया है। गुजरात के जो वर्तमान मुख्यमंत्री हैं सीएम जो है वो भूपेंद्र पटेल है और गुजरात की जो राजधानी है वो गांधीनगर है, जबकि इसका सबसे बड़ा जो शहर है वो अहमदाबाद है। प्रश्न संख्या ग्यारह है कि हाल ही में जारी हारून हारून रिसर्च की 2024 ग्लोबल रिच लिस्ट में एशिया की बिलियनियर कैपिटल कौन बनी है? Option C Bengaluru, option B Mumbai, option C Delhi और ऑप्शन डी कोलकाता।
तो प्रश्न संख्या ग्यारह का जो सही जवाब हो जाएगा हारून रिसर्च 2024 ग्लोबल रिच लिस्ट में एशिया की बिलियनियर कैपिटल जो बन गई है वो मुंबई है, जिसे हम लोग भारत के इकोनॉमिक कैपिटल के नाम से जानते हैं। हाल ही में प्रश्न संख्या बारह है कि हाल ही में किसे 2024 एबल पुरस्कार से सम्मानित किया गया? ऑप्शन से है Sharath Kamal, option B Carlos Sainz, option C PV Sindhu और ऑप्शन डी मिशेल तेलाग्रांड। तो प्रश्न संख्या जो बारह है कि हाल ही में किसे 2024 एबल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी मिशेल तेलाग्रांड को। प्रश्न संख्या तेरह है कि हाल ही में किसने मगही उपन्यास फूल बहादुर को अंग्रेजी में अनुवाद किया है? ऑप्शन से अमित शाह ने, ऑप्शन बी मनोज सिन्हा ने, ऑप्शन सी द्रौपदी मुर्मू ने और ऑप्शन डी अनुराग ठाकुर ने। तो प्रश्न संख्या जो तेरह है काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि हाल ही में किसने मगही उपन्यास फूल बहादुर को अंग्रेजी में ट्रांसलेट किया है, तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी मनोज सिन्हा, जो फिलहाल जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल हैं। मगही Bihar की एक महत्वपूर्ण भाषा है और भारत की भी। प्रश्न संख्या चौदह है कि हाल ही में किसे 2024 एयर ट्रांसपोर्ट अवार्ड में एयरलाइन ऑफ the year नामित किया गया? ऑप्शन ए इंडिगो को, ऑप्शन बी एयर इंडिया को, ऑप्शन सी स्पाइस जेट को और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या चौदह का सही जवाब हो जाएगा हाल ही में 2024 एयर ट्रांसपोर्ट अवार्ड्स में airline of the year IndiGo को नामित किया गया है। प्रश्न संख्या पंद्रह है कि म्यांमार में भारत के नए राजदूत के रूप में किसे नामित किया गया है? ऑप्शन ए अभय ठाकुर को, ऑप्शन बी अभिषेक सक्सेना को, ऑप्शन सी दीपक सिन्हा को और ऑप्शन डी सैयद अकबरुद्दीन को। तो प्रश्न संख्या पंद्रह का सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन ए अभय ठाकुर को म्यांमार में भारत के नए राजदूत के रूप में नामित किया गया है। प्रश्न संख्या सोलह है कि लैंको अमरकंटक पावर लिमिटेड का अधिग्रहण किसने किया जिसे सीसीआई ने मंजूरी दे दी है? ऑप्शन से टाटा पावर ने, option B Adani power limited ने, ऑप्शन सी रिलायंस इंडस्ट्री ने और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो प्रश्न संख्या सोलह का जो सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन बी हो जाएगा, अदानी पावर लिमिटेड ने लैंको अमरकंटक पावर लिमिटेड का अधिग्रहण किया है।
प्रश्न संख्या सत्रह है कि हाल ही में जिनेवा में अंतर संसदीय संघ की एक सौ अड़तालीसवीं बैठक में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व किसने किया? ऑप्शन ए हरिवंश नारायण सिंह ने, ऑप्शन बी राजनाथ सिंह ने, ऑप्शन सी वेंकैया नायडू ने और ऑप्शन डी आर के सिन्हा ने। तो प्रश्न संख्या सत्रह, हाल ही में जिनेवा में अंतर संसदीय संघ की एक सौ अड़तालीसवीं बैठक में भारतीय प्रतिनिधिमंडल का नेतृत्व हरिवंश नारायण सिंह ने किया है। प्रश्न संख्या अठारह है कि हाल ही में पैरा पावर लिफ्टिंग विश्व कप में उनसठ किलोग्राम युवा वर्ग में किसने गोल्ड मेडल जीता? Option C Ajay Rathi, option B Atul Kumar, option C Vinay और ऑप्शन डी ऋषभ सिंह। तो प्रश्न संख्या अठारह का सही जवाब हो जाएगा हाल ही में पैरा पावर लिफ्टिंग विश्व कप में उनसठ किलोग्राम युवा वर्ग में विनय ने गोल्ड मेडल जीता है। प्रश्न संख्या उन्नीस से प्रश्न है कि हाल ही में किसे राष्ट्रीय जांच एजेंसी का प्रमुख नियुक्त किया गया है? ऑप्शन से Rajiv Kumar Sharma, option B Sadanand Vasant Date, option C Ajay Anand और ऑप्शन डी अभिनव शर्मा। तो प्रश्न संख्या उन्नीस का सही जवाब हो जाएगा हाल ही में राष्ट्रीय जांच एजेंसी का प्रमुख सदानंद वसंत दाते को नियुक्त किया गया है। प्रश्न संख्या बीस, दिव्यांगजनों के लिए चुनाव प्रक्रिया आसान बनाने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया है? Option A Drishti, option B Shikhar, option C Saksham और ऑप्शन डी विश्वास। तो प्रश्न संख्या जो बीस है इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन सी सक्षम। प्रश्न संख्या इक्कीस है इस वीडियो का अंतिम प्रश्न है। प्रश्न है कि हाल ही में भारतीय सेना ने किस देश की सीमा पर आईडीडी एंड आईएस सिस्टम तैनात किया है? Option C Pakistan, option B Vietnam, option C Bhutan और ऑप्शन डी चीन। तो प्रश्न संख्या जो इक्कीस है, हाल ही में भारतीय सेना ने किस देश की सीमा पर आईडीडी एंड आईएस सिस्टम तैनात किया है? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन डी चीन। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो जो आधारित था 27 मार्च 2024 के अति महत्वपूर्ण 21 प्लस एमसीक्यू करेंट अफेयर्स और उसके आंसर पे, जो काफ़ी इम्पोर्टेंट है, हर कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं स्टूडेंट्स के लिए और साथ ही सामान्य शिक्षा की पढ़ाई कर रहे हैं स्टूडेंट्स के लिए भी। तो आप इस वीडियो को देखिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक करें और यदि आप इस चैनल पर पहली बार विजिट करें तो प्लीज़ चैनल DS Gyan Drishti को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें, जिससे जो भी वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you for listening and watching.